दोस्तों पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको ब्लूटूथ स्पीकर को computer में कनेक्ट करने के बारे में बताया था दोस्तों। इस वाले वीडियो में मैं आपको Bluetooth Home Theatre को computer में कनेक्ट करने के बारे में बताऊंगा कि आप है सो अपने Bluetooth Home Theatre को computer में कनेक्ट कैसे करेंगे दोस्तों, और यदि कोई साउंड का इशू आ जाता है तो आप उसको फिक्स कैसे करेंगे। क्योंकि बहुत सारे लोगों का क्या होता है कि कनेक्ट तो कर लेते हैं पर साउंड जो है वो सुनाई नहीं देता है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों बताऊंगा, कनेक्ट करने के भी बारे में बताऊंगा और साउंड के प्रॉब्लम को फिक्स करने के भी बारे में बताऊंगा दोस्तों। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों कि अपने होम थिएटर के पावर को आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। आपका जहां से भी ऑन होता है आप है सो पावर को ऑन कर लीजिए। जैसे मैंने पावर को ऑन कर लिया, उसके बाद दोस्तों आपको मेनू को प्रेस करते चले जाना है, ठीक है। मेनू के बटन को प्रेस करते चले जाना है और यहाँ पे ब्लूटूथ मोड को ला के आपको छोड़ देना है, ठीक है। जैसे आपका ब्लूटूथ का मोड आएगा, यानी कि बीटी लिखा हुआ रहेगा, बीटी मतलब ब्लूटूथ, ठीक है। ब्लूटूथ के मोड में ला के आपको छोड़ देना और कुछ नहीं करना है, ठीक है। यहाँ का काम हो गया। और सारे वायर या कनेक्शन को एक बार चेक कर लेना है कि स्पीकर में सही से कनेक्ट है या नहीं है, ठीक है। यहाँ का काम हो गया। अब ये मेरा बजने के लिए तैयार है, बस मैं इसे कनेक्ट कर दूंगा computer से। तो देखिए computer से हम कनेक्ट कैसे करेंगे, यानी कि इसमें जो है हम पेयर करके कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम पेयर कैसे करेंगे। तो पेयर करने के लिए दोस्तों हम करेंगे क्या कि यहाँ पे स्टार्ट के बटन पे हम जो है क्लिक कर देंगे, ठीक है। स्टार्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे सेटिंग्स में हम जो है क्लिक कर देंगे। सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद दोस्तों सेटिंग्स में जैसा ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपके computer का सेटिंग्स खुल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे डिवाइसेस में कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पे यदि आपका ब्लूटूथ ऑफ रहे तो सबसे पहले अपने ब्लूटूथ को ऑन कीजिए और यहाँ पे जो प्लस वाला दिखा रहा है यहाँ पे आप जो है क्लिक करेंगे। एक बार आपको पेयर करना पड़ेगा, बार बार नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद ब्लूटूथ में आप जो है क्लिक कर देंगे तो जो आपका होम थिएटर है वो यहाँ पे आ जाएगा। जो भी कंपनी का आपका होम थिएटर रहेगा उसका नाम लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो आपको उस नेम में क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ नहीं करना। देखिए यहाँ पे कनेक्टिंग ले रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे कनेक्ट हो गया, बोल दिए यहाँ पे कनेक्टेड और वहाँ पे एक आवाज़ भी आया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है होम थिएटर हमारे computer से। ये बजने के लिए रेडी हो गया है और कनेक्ट भी हो गया है। अब मैं वहाँ पे सॉन्ग को प्ले करके देखता हूँ कि बजता है या नहीं बजता, ठीक है। तो सारे चीज़ को पहले मैं हटा देता हूँ, क्लोज कर देता हूँ और यहाँ पे एक सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे एक मैंने म्यूजिक रखा हुआ है तो मैं इसी को प्ले कर देता हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों होम थिएटर में साउंड नहीं आ रहा है, ये मेरे लैपटॉप का ही यहाँ पे साउंड है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे लैपटॉप में ही बज रहा है, ठीक है, वहाँ पे होम थिएटर में नहीं बज रहा है। यदि आपके साथ भी ऐसा समस्या आ रहा है दोस्तों तो देखिए इसको फिक्स कैसे करेंगे। तो आपको करना क्या है दोस्तों, अपने computer का जो कंट्रोल पैनल है आपको चले जाना है कंट्रोल पैनल में। उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, तो साउंड में आपको कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पे एक बॉक्स ओपन होगा, तो यहाँ पे इस बॉक्स से ही सारा फंक्शन होता है यहाँ पे सेटिंग, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या, पहले तो ऊपर में प्लेबैक में आपको कर देना है। प्लेबैक यहाँ लिखा हुआ ऊपर में, देखिए यहाँ पे ऊपर में बहुत सारा चीज़ है, प्लेबैक है, रिकॉर्डिंग है, साउंड्स है, तो हम जो है प्लेबैक में कर देंगे, ठीक है। उसके बाद प्लेबैक में करने के बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारा हमारा दिखा रहा है। तो हम जानेंगे कैसे कि हमारा होम थिएटर वाला कौन सा है, तो यहाँ पे नाम दिखाएगा, जैसे यहाँ पे आप पढ़ेंगे ना तो यहाँ पे नाम दिखाएगा, ठीक है। जो भी आपका नाम रहेगा आपका होम थिएटर का वो यहाँ पे आ जाएगा। यदि आप नहीं जान रहे हैं तो यहाँ पे चले जाइए, ठीक है, सेटिंग्स में चले जाइए आप। उसके बाद यहाँ पे जो bluetooth था वहाँ पे आप जो है चले जाइए। यहाँ पे bluetooth में देखिए यहाँ पे जो कनेक्ट आपने किया था उसका नाम यहाँ पे दिखा देगा। जैसे यहाँ पे फिलिप्स दिखा रहा है एम एम एस थ्री, उसके बाद वन सिक्स जीरो एट, तो यही है हमारा नंबर। तो हम यहाँ पे उस चीज़ को देखेंगे कि कहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिए नीचे दिखा रहा है और यहाँ पे देखिए रेड, रेड नहीं है, ये ब्लू है, इस तरह का आइकन बना हुआ है। यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं है, जिस तरह यहाँ पे ग्रीन टिक है। यानी दोस्तों अभी मेरा परमिशन दिया गया है स्पीकर में, मेरे लैपटॉप के स्पीकर में, तो कहाँ से बजेगा। तो इस तरह रेड नहीं दिखाना चाहिए, रेड एरो या तो ब्लैक एरो नहीं दिखाना चाहिए, ग्रीन टिक दिखाना चाहिए, ठीक है, जो कि मेरा नहीं दिखा रहा। तो हम करेंगे क्या, ग्रीन टिक में इसको बंद कर देंगे, या इसी के ऊपर जो हमारा होम थिएटर है उसी के ऊपर हम राइट क्लिक करके इसको एनेबल कर देंगे, ठीक है। यदि आपका नहीं दिखा रहा है तो आप खाली जगह में राइट क्लिक कीजिए और देखिए कि दोनों ऑप्शन चेक है या नहीं है, यानी कि दोनों में टिक है या नहीं है, शो होना चाहिए, ठीक है। हो सके आपका हिडन होगा। तो देखिए अब मैंने यहाँ पे चेक कर दिया, ठीक है, किसमें चेक कर दिया, फिलिप्स वाले में, यानी कि अपने होम थिएटर में मैंने चेक कर दिया। अब यहाँ पे किसी में ग्रीन टिक नहीं है, स्पीकर में नहीं होना चाहिए वरना आपका स्पीकर लैपटॉप का ही बजने लगेगा। तो मैंने यहाँ पे होम थिएटर वाले में कर दिया चेक। अब मैं प्ले करता हूँ, ओके कर देना है। अब मैं यहाँ से सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने, मैं थोड़ा सा यहाँ पे साउंड को कम कर देता हूँ, यहाँ पे बजना शुरू हो गया, ठीक है। यहाँ पे अनम्यूट कर देता हूँ, देखिए बजने लगा।
बहुत ही आसानी से यहाँ पे अब बजने लगा। बस थोड़ा सा यहाँ पे लोचा हुआ था, लोचा क्या हुआ था, वही सेटिंग से प्रॉब्लम था, तो वही मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे फिक्स करना है, ठीक है। तो साउंड में दोस्तों आपको आके यहाँ पे चेक करना है कि यहाँ पे आपका जो होम थिएटर है उसी में ग्रीन टिक लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है, और इस तरह ब्लिंक कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। जब तक ब्लिंक नहीं करेगा तब तक आपका नहीं बजेगा। इसके अलावा आप जो है साउंड को भी एक बार देख लेंगे कि कहीं आपका साउंड जीरो तो नहीं है, यानी कि म्यूट तो नहीं किया गया है, नहीं तो फिर कनेक्ट भी हो जाएगा। इस तरह यहाँ पे ग्रीन टिक भी लग जाएगा और यहाँ पे ब्लिंक भी करने लगेगा म्यूजिक, लेकिन भी नहीं सुनाई देगा। तो आपको करना क्या है, एक बार साउंड को भी चेक कर लेना है कि कहीं जीरो तो नहीं है। लैपटॉप से भी चेक करना है, जिस प्लेयर में आप है सो म्यूजिक को बजा रहे हैं उस प्लेयर के साउंड में भी आके आपको चेक कर लेना है कि उसका साउंड कहीं यहाँ पे जीरो तो नहीं हो गया, म्यूट तो नहीं हो गया। इसके अलावा आपको होम थिएटर में भी जो प्लस और माइनस वाला रहता है, यानी वॉल्यूम बढ़ाने वाला, उस पर भी चेक कर लेना है कहीं जीरो तो नहीं हो गया, यानी कि तीनों जगह आपको साउंड को चेक कर लेना है, लैपटॉप में भी, जिस प्लेयर में बजा रहे हैं वहाँ भी, और होम थिएटर में भी। इसके अलावा दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि और कोई प्रॉब्लम होगा, तो मैं इसको सारे चीज़ को बंद कर देता हूँ। इसके अलावा दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि और भी कोई समस्या आता होगा, बस यही छोटा सा सेटिंग होता है जिसके बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं और परेशान होते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। दोस्तों यदि आपका कोई सवाल हो ब्लूटूथ से रिलेटेड, कंप्यूटर में कोई भी प्रॉब्लम हो ब्लूटूथ से रिलेटेड, तो आप मुझे बिंदास नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल पूछिए दोस्तों, मैं आपको हंड्रेड परसेंट एकदम जवाब दूंगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Jai Hind Dosto.